नमश्कार आप देखे हैं प्राइम बी की न्यूश चैनल सच का साथ इस वक्री कबर मेरट उत्र परदेश से आ रही है शवी दर्जकों का पता है कि लोगडाउन चल रहा है लोगडाउन का आज चोथा चरण सुरुआत हो चुकी है चोथा चरण के सुरुआत होने के बाद जहां मेरट में आपको बता चले कि सभी कामकार बंद हो वें पड़े हैं और कामकार पुरे बंद होने की वज़ए से अब गरीब और बेसहारा लोग को काफी दिख्कुतों का सामना करना पड़ रहा है हमारे साथ बढ़े लिए पूई रिपोर्ट बंड जड़ा आते हैं सभी वर्गों के और लोगों को मदद कर रहे हैं कभी भोजन के रूप में तो कभी राशन के पैकेट बना का लॉक्टाउन के बाद से ही बराबर जरुतमंदों के घर-घर तक पहुचाने का कारे कर रहे हैं जिनके घर पर शाधन खाना बनाने के नहीं है और साम में जिस दिन से रमजान सरु हुए हैं हम लोग लगातार रोजा इफ्तियारी का साम का कारे करम चार-पान सो लोगों का जरुतमंद का वो भी हम लोग घर-घर वित्रीत करा रहे हैं इसी बीच में हमने लगबग 200 सुके रासन की कीड़ भी बाटी हैं जिसमें एक 5 किलो आटा 2 किलो चीनी 2 किलो आलू तेल नमक चाय पत्ती घर का लगबग जरुत का सारसावान सो किटे वो हमने बाटी हैं और उसी बीच में हमने सेनेटाइजर भी जगा जगा कराए हैं जहां तक सरकारी चीजे नहीं पहुंच रही हैं सरकारी नगर निगम की मदद नहीं पहुंच रही हैं वो भी कराई हैं फेस मास्क बाटे हैं दवाईयां बाटी हैं जो पड़ पट्टियों में और पर और निके आवान पर लगातार हमसे पूछते भी रहते हैं वीच वीच में सारी जानकारियां हमसे मेरट के हाल चाल की ले भी रहे हैं तो तीन बार बात हमारी माने राष्ट अद्धगजी से भी हो गई है इस विशे में उनी से प्रेड़ना लेकर के हम गरीब जनता के मु इडिया के माधियम से भी जानकारियां मिल नहीं ऑर में स्वम भी जैसे खाना वित्रण करके आता हूं तो मैंने रोड पर प्रवासियों को देखा है और रोका है उनसे बात बी किया है तो नहीं पूरी तरह फेल है गरीब मजदूरों की बात करने वाली सरकार सिर्फ और सिर्फ उद्वपसियों में फस कर रहे गई है अचा पहुन भाई मेरेट में लगातार कुरोना के आगड़े बढ़ रहे हैं और स्वास्ति वाग की लगातार कम्या उजागर हो रही है यह सरकार की पूरी तरह जो है